आज मैं बात करने वाली हूँ कि बच्चेदानी के अंदर की जो दीवार होती है वो क्यों मोटी हो जाती है और इसकी वजह से बहुत सारी महिलाएं माँ नहीं बन पाती हैं, बहुत सारी दिक्कत होती है, पीरियड्स में कई सारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो बच्चेदानी के अंदर जो दीवार होती है वो तीन तरह की दीवार होती है। आ, एक सबसे अंदर होती है, एक बीच में होती है और एक आगे के साइड में होती है। तो जो सबसे अंदर वाली दीवार होती है जब वो मोटी हो जाती है तो काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं। तो बच्चेदानी के अंदर जो सबसे अंदर वाली दीवार है, अंदर वाली जो लेयर होती है उसको एंडोमेट्रियम कहते हैं। जब इस अंदर वाली लेयर की थिकनेस बढ़ जाती है तो फिर ऐसा होता है कि जो दीवार होती है ये मोटी हो जाती है। और ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि यहाँ पे जो सेल्स होते हैं उनकी जो ग्रोथ होती है वो ज़्यादा होने लगती है, सेलुलर ग्रोथ होती है वो काफ़ी बढ़ जाती है, तो इस वजह से यहाँ की दीवार मोटी हो जाती है और इस कंडीशन को Endometrial Hyperplasia कहा जाता है। अब बात करते हैं कि जो बच्चेदानी के अंदर की जो लेयर होती है जिसको एंडोमेट्रियम बोलते हैं, जो ये दीवार है, इसकी थिकनेस नॉर्मल कितनी होनी चाहिए। तो जैसे कि एक महिला के अंदर जो पीरियड आता है, जो पीरियड साइकिल होता है, तो उस पीरियड साइकिल के हिसाब से ये दीवार पतली या मोटी होती रहती है। जैसे कि अगर आपका पीरियड अभी बस ख़त्म हुआ है तो उसके उस टाइम पे ये जो दीवार होती है उसकी जो मोटाई होती है वो लगभग तीन एम एम तक होती है। और जैसे जैसे आपका साइकिल बढ़ता जाता है, पीरियड आने का टाइम नज़दीक आता जाता है, वैसे उस टाइम तक जो इस लेयर की थिकनेस होती है वो लगभग सोलह एम एम तक होती है। तो अगर ऐसा है तो ये नॉर्मल है। अगर ये जो थिकनेस है इससे ज़्यादा बढ़ जाती है, सोलह से ज़्यादा हो जाती है, तो वो नॉर्मल नहीं है। ऐसे टाइम में आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और इसी जगह पे अगर आपका पीरियड आना बंद हो चुका है, यानी कि आपका मेनोपॉज हो चुका है, तो ऐसी कंडीशन में जो ये इस लेयर की थिकनेस है वो लगभग पाँच एम एम के अंदर ही होनी चाहिए, तो ये नॉर्मल है। लेकिन अगर पाँच एम एम के ऊपर चली जाती है इसकी थिकनेस तो ये नॉर्मल नहीं है। ऐसे टाइम में भी आपको डॉक्टर को दिखाना है। अब बात करते हैं कि ये लेयर की थिकनेस जो है क्यों बढ़ जाती है, क्या वजह होती है जब ये दिक्कत शुरू होती है। इसका कारण ये है कि हर महिला के शरीर में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बनता है और इस हार्मोन की वजह से ही एक महिला का पीरियड आता है, पीरियड साइकिल चलता है और इसी हार्मोन की वजह से जो बच्चेदानी की दीवार होती है वो मोटी होती है और जैसे आपका पीरियड आने वाला होता है वैसे ही ये दीवार टूट जाती है और आपका पीरियड स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब आपका हार्मोन इम्बैलेंस हो जाता है, जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है उसकी मात्रा जब बहुत ज़्यादा हो जाती है और जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है उसकी मात्रा कम हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में इस लेयर की थिकनेस बढ़ने लगती है। जो ये एंडोमेट्रियम लेयर है आपके बच्चेदानी की सबसे लास्ट वाली लेयर, उसकी थिकनेस बढ़ने लगती है।
इस हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से। तो फिर ऐसी कंडीशन में आपको कई सारी परेशानियाँ होती हैं। तो फिर इसी कंडीशन को ही Endometrial Hyperplasia कहा जाता है, जिसमें कि आपके बच्चेदानी की जो दीवार है वो मोटी हो जाती है और इस वजह से आपको कई सारी परेशानियाँ होती हैं। जैसे कि आपका जो पीरियड है बहुत ज़्यादा हैवी हो सकता है और ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो सकती है। आपका पीरियड काफ़ी लंबे टाइम तक रह सकता है, जैसे कि अगर आपका पाँच दिन का, सात दिन का जो भी आपका साइकिल है हमेशा से, उससे आपका पीरियड बढ़ सकता है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पीरियड जल्दी जल्दी आने लगता है, जैसे कि एक महीने के अंदर एक बार आता था, तो फिर इसमें ऐसा होता है कि पंद्रह पंद्रह दिन पे या बीस बीस दिन पे ही आपका पीरियड फिर से स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारी दिक्कतें इसमें हो जाती हैं। और अगर आपको मोनोपॉज हो चुका है तो कभी-कभी मोनोपॉज होने के बाद भी पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये सारी दिक्कतें अगर आपको Endometrial Hyperplasia हुआ है तो ये सारी दिक्कतें आपको देखने को मिल सकती हैं। इसका सबसे पहला कारण तो मैंने आपको हार्मोनल इम्बैलेंस बताया। दूसरा कारण है ओबेसिटी यानी कि मोटापा। अगर आप अपने वेट को कंट्रोल नहीं करती हैं तो भी ये दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। और अगर आपको वेट गेन है और उसके साथ साथ आपको पीसीओडी है तो ये दिक्कत और ज़्यादा बढ़ सकती है। इसलिए अगर आपको पीसीओडी है तो इसको हल्के में मत लें, ऐसा मत करें कि इसको ट्रीटमेंट इसका आप ना करवाएं या ट्रीटमेंट बीच में ही छोड़ दें। आप इसका ट्रीटमेंट जितने दिन डॉक्टर बोले उसको कर लें, क्योंकि ये ट्रीटमेंट थोड़ा लंबा होता है तो काफ़ी सारे लोग इससे घबरा जाते हैं, बीच में ही ट्रीटमेंट छोड़ देते हैं। तो ऐसा ना करें, आप लग के पीसीओडी का ट्रीटमेंट करें। और अगर आपको डायबिटीज़ है तो भी इसके चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको Endometrial Hyperplasia हो सकता है। और अगर आप प्री मोनोपॉज वाली स्टेज में हैं तो भी ये दिक्कत बहुत सारी महिलाओं को हो जाती है। और अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है, क्योंकि ये भी एक हार्मोन होता है, इससे बहुत सारे बॉडी में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो अगर आपका थायराइड नहीं सही है, घटा या बढ़ा है, तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो ये कई सारे कारण हो गए जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। और कभी-कभी ये जेनेटिक कारणों की वजह से भी हो जाता है, जैसे कि अगर आपके यहाँ कोई फैमिली हिस्ट्री है, जैसे कि किसी को ब्रेस्ट कैंसर हुआ हो या ओवरी में कैंसर हुआ हो, अगर ऐसी कोई हिस्ट्री है तो फिर इस चीज़ में आप बिल्कुल भी देरी मत करें, डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि जेनेटिक कारणों की वजह से ये दिक्कत हो सकती है। और अगर ऐसा कुछ भी है तो आप डॉक्टर को दिखाइए, इसका ट्रीटमेंट कराइए। दवाइयों से लगभग नब्बे परसेंट लोग सही हो जाते हैं। पाँच से दस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, वरना ज़्यादातर लोग दवाइयों से सही हो जाते हैं। और इस ये चीज़ होने ना पाए इसके लिए आप अपने वेट को कंट्रोल करिए। अगर आपको डायबिटीज़ है तो उसको बढ़ने मत दीजिए, अपनी शुगर को कंट्रोल करिए।
और थायराइड है अगर आप तो उसका भी आप ट्रीटमेंट लीजिए, आप उसकी दवाइयाँ लेते रहिए जिससे आपका थायराइड नहीं बढ़ने पाए। पीसीओडी है तो उसका इलाज ज़रूर कराएं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको अगर आप कंट्रोल करती हैं तो Endometrial Hyperplasia होने के चांसेस बहुत ही कम रहते हैं। और अगर Endometrial Hyperplasia आपको हो गया है, यानी कि आपके बच्चेदानी की जो अंदर वाली दीवार है वो मोटी हो गई है, लेयर में 16 एम एम से ज़्यादा थिकनेस है, काफ़ी ज़्यादा थिकनेस है, तो ऐसे टाइम में आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है, लग कर इलाज करना है, क्योंकि अगर आप लग कर इलाज नहीं करती हैं, इसका ध्यान नहीं देती हैं, तो ये आगे चल के कैंसर भी बन सकता है, उसकी संभावना बढ़ जाती है अगर आप इलाज नहीं करती हैं तो। तो इसलिए आप लगकर इलाज ज़रूर करें।